जीला अलिकारी के आदियस पर राज्यस बिवाग के टीम ने किया अस्थलिय निरक्षण नबावगन चेत के महनपुर गाउं के दुबोलिया मजरे में सुकमार दूबे के घर से सुबेदार दूबे के घर तक बनी RCC सड़क कई गाउं के संपर्क मार्क को जोड़ती है लेकिन अब यह सड़क बिवाद की जड़ बनने के साथ साथ कई लोगों के गले की खासी भी बन चुकी है इस सड़क का निर्मार लगभग पांच साल पूर्व वर्तमान ग्राम परधान दुरगा सिंग की पुत्र वधू अनुवराधा सिंग के कारिकाल में हुआ था अब यह सड़क के पास इस्थित भूम के साथ खातेदार बिनोस सिंग सहित अन खातेदार वा शुकमार पुत्र राम जोरे का जमीनी को लेकर आए दिन विवाद हो रहा है और नौबत फ़ुजदारी की उत्पन हो जाती है मिली जानकारी के अनुजार बीते 15 अक्टूबर को सिंगमार ने उपजिलाजकारी तरफगन को दिये गए प्रातना पत्र में बताया कि गाटा संक्या 725 में उसका घर बना हुआ है साथ ही घूर घरिया और चन्नी भी है उपरुक्त भूम पर बिपक्षी गण राकेस रबि बिनोर आये दिन जमीन को लेकर बीबात करते रहते हैं और फोरिदारी पर अमादा हो जाते हैं जान से मारने की ढमकी देते हैं प्रातना पत्र बिचार करते हुए उपजिलाजकारी तरफगन सत्रोंद पाठग के द्वारा 17 अक्टूबर को संबंदित थाना अद्रच्वा राजस विभाग के रिच्छन कर रिपोर्ट बेजने को कहा था जिस पर आज रविवार को राजस विभाग की टीम के राजस निरचक सुकुमार वर्मा के नेतुद में मौके पर पहुंची टीम के पहुंचने पर दोनों पक्च आपस में बिढ गए और तनाव की स्थिती उत्पन हो गए इस उतना मिले पर पहुंचे ग्राम परधान दुर्गास सिंग ने दोनों पक्च को किसी तरीके से सांथ करा है बिपक्ची बिनोत कुमार रबिन कुमार आदिन ने बताया कि उपर आर सिसी सडक बिना किसी चकमार के बनागी दी गई थी जिससे उन सभी की जमीन का रखबा कम हो गया साथ ही इन सभी का कहना है कि सिकायत करता सिकुमार का उस जमीन से कोई लेना देना नहीं है ना ही जमीन में उनका नाम दर्ज है बल्कि उनके पिता राम जोरे जमीन में साखाते दार हैं ग्राम परधान दुर्गा सिंग का कहना है कि आर सी सडक ल यह मैंनपूर गाउं में दुबावली मर्दम आये हैं आप लोग को जाज कर रहे हैं इसके बारे में बताइए क्या गाटा संक्या सब्सक्राइब तो जाच में क्या पाए हैं आप तहली ने शड़ करके रिपोर्ट भेजें विवाद किया था दफी है विवाद है में किसके किसके बीज नाम बताओ भी यह अब करना में राज कमार्त हो गे यह कुमार्त हो गे तो